Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और यहां पे मैं शेयर करती हूं pregnancy से रिलेटेड बहुत सारे टिप्स और pregnancy के बाद बेबी केयर से रिलेटेड भी टिप्स मैं अपने बेबी से रिलेटेड सारी चीज़ें शेयर करती हूं यहां पे। तो pregnancy के बाद भी आपके ये चैनल काम आने वाला है, तो चैनल को जाकर अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। और आज हम लोग बात करने वाले हैं pregnancy में होने वाली swelling के बारे में। जो pregnancy में हमारी swelling आती है उसमें वो कहीं भी हो सकती है बॉडी में, लाइक वो पैरों में हो सकती है, वो हाथों में हो सकती है, वो फेस में हो सकती है, वो एंकल्स में हो सकती है, swelling कहीं भी हो सकती है आपको pregnancy. तो इस वीडियो में हम बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे swelling के बारे में। और जो सबसे पहले swelling आपको पता चलती है वो होती है डायग्नोस आपके पैरों से। जब आप चप्पल पहनेंगे तो वो चप्पल आपको टाइट होगी और कहीं ना कहीं वो मार्क छोड़ देगी, तब आप समझ जाइए कि आपको swelling स्टार्ट हो चुकी है। और swelling ये स्टार्ट हो जाती है लगभग चौथे महीने से, और चौथे पाँचवें महीने के बीच में आपको swelling आपकी बॉडी में कहीं ना कहीं दिखाई देने लगेगी। लेकिन सबसे पहले ये पैरों से ही स्टार्ट होती है और ये बॉडी में कहीं भी हो सकती है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या रीज़न रहते हैं swelling के, क्या सिम्टम्स होते हैं swelling के, हम कैसे पहचानेंगे कि हमें swelling हो रही है और कैसे हम उसको घर में ठीक कर सकते हैं, क्या वो घरेलू उपाय रहते हैं जिसके थ्रू हम जो swelling है उसको सही कर सकते हैं। pregnancy में हमारी जो बॉडी में swelling है वो कई कारणों से हो सकती है, लेकिन जो सबसे पहला और मेन कारण रहता है वो हार्मोन्स चेंज होने की वजह से हो रहा होता है। हमारे बॉडी में इतने सारे हार्मोन्स एक साथ चेंज हो रहे होते हैं तो उसकी वजह से हमारी बॉडी में कहीं ना कहीं swelling दिखाई देती है। हमारा यूट्रस बढ़ रहा होता है जिसकी वेट की वजह से हमारे पैरों में swelling आ जाती है। ब्लड फ्लो जो है हमारा बहुत तेज़ी से बढ़ रहा होता है, उसकी वजह से भी हमारे पैरों में swelling आ सकती है। बीपी हाई रहने की वजह से बहुत सारे लोगों में देखा जाता है कि बीपी हाई रहने की वजह से भी उनका जो है बॉडी में कहीं ना कहीं swelling दिखाई देती है। और कभी-कभी तो होता है कि ब्लड की कमी हो जाती है, बहुत सारे लोगों में इस कारण भी swelling देखी जाती है कि उनमें ब्लड की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है। तो इस खास ख्याल हमें रखना है कि हमारी बॉडी में ब्लड की कमी नहीं होनी चाहिए। जो आयरन की टैबलेट्स हमें मिलती हैं pregnancy में वो हमें प्रॉपर खानी है और कभी भी हमारा जो हीमोग्लोबिन है वो भी कम नहीं होना चाहिए, उसकी वजह से भी हमको दिक्कत आ सकती है swelling की। और मेन जो होता है पानी की कमी की वजह से भी swelling आ सकती है आपकी बॉडी में। तो पानी की कमी को आपको मेंटेन करना है, आपको आठ से दस ग्लास पानी लगभग रोज़ पीना है, क्योंकि पानी की कमी होने की वजह से आपको pregnancy में और भी बहुत सारी दिक्कतें हो सकती हैं swelling के अलावा। और बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं कि जब वो देखते हैं कहीं ना कहीं उनको swelling आ रही है पैरों वगैरह में तो पानी पीना कम कर देते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। तो अभी हमने बात की कि किस कारण से हमें swelling होती है। अब हम बात करेंगे कि इससे बचने के उपाय क्या हैं, हम घर में क्या कर सकते हैं जिसकी वजह से ये जो swelling की दिक्कत है वो हमारे साथ ना हो।
यहाँ पे सबसे पहला और सबसे कारगर उपाय जो रहेगा, आप आधी, आधा बाल्टी पानी लीजिए और पानी थोड़ा गुनगुना होना चाहिए, उसमें आप छः चम्मच नमक डालिए। उस बाल्टी में आप पाँव को थोड़ी देर लटका के बैठें और आप कोशिश करें कि ये चीज़ आप रात में करें, क्योंकि इससे आपको नींद भी अच्छी आएगी, आपके स्वेलिंग में भी बहुत आराम मिलेगा। आप जितनी देर उसमें पानी में बाल पैर लटका के रख सकती हैं आप उतनी देर लटकाइए, इससे आपको बहुत आराम मिलेगा स्वेलिंग में और ये बहुत कारगर उपाय रहता है। नेक्स्ट आप कर सकते हैं, जब भी आप सोने जाएं हमेशा आप अपने दोनों पैरों के बीच में एक पिलो को रखें। तकिया रखने से आपको बहुत आराम मिलेगा स्वेलिंग में, तो हमेशा दोनों पैरों के बीच में पिलो रख के सोएं और कोशिश करें कि आप अपनी लेफ़्ट साइड में सोएं। लेफ़्ट साइड में सोने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, बच्चे को आराम रहता है, ब्लड फ्लो अच्छे से होता है हमारी पूरी बॉडी में, तो हमेशा लेफ़्ट साइड से सोएं। ज़्यादा टाइम तक आप कहीं भी खड़े ना रहें, हल्का फुल्का चलते फिरते रहें। अगर आप ऑफ़िस जाते हैं तो ऑफ़िस में बैठने की ज़रूरत ज़्यादा पड़ती है, तो भी आप कहीं ना कहीं पानी वानी पीने के लिए जाते रहें। एक जगह अगर आप बैठेंगे तो ज़रूर से स्वेलिंग आ जाएगी, तो आप हमेशा चलते फिरते रहें, ज़्यादा टाइम तक कहीं भी ना बैठें, हमेशा वॉकिंग करते रहें। एक्सरसाइज को अपनी डेली रूटीन में लेके आएँ, एक्सरसाइज से आपको स्वेलिंग में बहुत आराम मिलेगा। नेक्स्ट, अगर आपको स्वेलिंग की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो सबसे पहले आप नमक कम कर दीजिए। जितना ज़रूरी है आपके लिए नमक उतना ही नमक खाएं, ज़्यादा नमक ना खाएं। और हमेशा कोशिश करें कि कोकोनट वाटर पिएं। कोकोनट वाटर से जो स्वेलिंग होती है हमारी बॉडी में उसमें बहुत रिलीफ मिलता है। कोकोनट वाटर में बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमारे शरीर को कहीं ना कहीं रिलीफ देती हैं। सो आई होप कि आपके लिए वीडियो यूज़फुल रहे। अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल लगा हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जाके मेरी और भी वीडियो देखिए, वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है, उसमें बहुत सारी यूज़फुल टिप्स हैं। Thank you, thank you so much for watching. Thank you.